अब आते हैं सेकंड टॉपिक में। चलो और एक चीज़ देख लेते हैं जो कि है google hacking database, exploit DB के अंदर रहती है, ठीक है। ये एक बहुत अच्छा वेबसाइट है, इसको आपको याद में रखना है। यहाँ पर बहुत सारे exploits आपको मिल जाएंगे। सो, यहाँ पर बहुत सारे ऐसे डेटाबेसेस है जहाँ पर सेंसिटिव डेटा आपको मिल जाएंगे, ठीक है। जैसे कि एक को खोल कर देख लेते हैं। तो ये इंडेक्स, इसका मतलब क्या हो रहा है इसको एक बार चेक कर लेते हैं। ये google hacking database के अंदर तो इन टाइटल में ये दे रहा है और ये दे रहा है, तो एक बार इसको देख लेते हैं, जिसका मीनिंग भी आपको पता चल गया। सॉरी, यहाँ पर नहीं होगा, गूगल डॉट कॉम पे जाना है, ये वेबसाइट पे ले जा रहा है हमें। तो अच्छा, यहाँ पर हम रोबोट नहीं, इसको ये पहचानना पड़ेगा, ठीक है। तो टैक्सीज ये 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 है, चलो ओके। Now in title में इंडेक्स ऑफ दिखा रहा है, मतलब टाइटल जहाँ पर भी इंडेक्स ऑफ लिखा होगा, ये इंडेक्स ऑफ, उसको ये फेच करेगा। और, और एक चीज़ यहाँ पर फेच कर रहा है जो title secret dot Y A M L, ये नाम का चीज़ है, जहाँ जिस जहाँ जहाँ ये टाइटल पर रहेंगे उसको ये फेच करेगा। तो सीक्रेट डॉट एक काम कर लेते हैं हम, इसको ये टेक्स्ट कर लेते हैं इस, ठीक है। तो इसको भी देख लेते हैं एक में घुस के, देख सकते हो आप सीक्रेट डॉट टेक्स्ट, ये फाइल का नाम हमने दिया और ये ओपन है अभी, ठीक है। तो ये जस्ट नॉर्मल किसी ने बनाई है, ठीक है। और, और एक भी ढूंढ के देख लेते हैं, यहाँ पर भी रहेगा, ये देखो सीक्रेट डॉट टेक्स्ट, मतलब कहाँ कहाँ ढूंढ के ला रहे हैं। ये एक पासवर्ड है ऐसे मुझे जो लग रहा है, ठीक है। ये इसको अनहस करके पासवर्ड मिल सकता है। तो ऐसे ऐसे मतलब पूरा जो जो चीज़ें हाइड नहीं किया गया है वो गूगल क्रो क्रॉल करते हैं सब वेबसाइट पे और उसकी खुद की डेटाबेस में रखते हैं एक नंबर वाइज, ठीक है। सो हम जब यहाँ पर सर्च करते हैं ना, गूगल खुद का डेटाबेस से हमें यहाँ पर सब कुछ शो करता है। और ये गूगल क्या करता है, जितना भी वेबसाइट्स है ना ये सब, इसके अंदर क्रॉल करके क्या क्या चीज़ें हैं उसका एक मेटा डेटा बना लेता है, ठीक है। मेटा डेटा मतलब होता है कि डेटा अबाउट डेटा, मतलब जो जो डेटा है वो कैसे, उसका जो डिस्क्रिप्शन है वो अगर किसी डेटा में हम स्टोर करें तो उसको मेटा डेटा कहते हैं, जो कि हम आप यहाँ पर गूगल करके भी जान सकते हो, ये कोई दिक्कत नहीं। जो भी वर्ड्स मेरा वीडियो में आपको समझ नहीं आएंगे वो आप ऐसे ही सर्च कर सकते हो।
जो आपको गूगल में नहीं मिलेगा वो चीज़ हम ज़रूर बताएंगे। और ये आप पढ़ सकते हो meta data, what is meta data. Now ऐसे हम गूगल डॉर्किंग से बहुत कुछ निकाल सकते हैं। आप इसका पावर आप समझ गए हो। तो ऐसे वर्ड्स को आप आ, अपने खुद के मुताबिक यूज़ करके बहुत कुछ कर सकते हो, ठीक है। सो, हमारा नेक्स्ट टास्क है कि रिवर्स इंजीनियरिंग करके हम कैसे एक वीडियो के इंफॉर्मेशन और इमेज का इंफॉर्मेशन निकाल सकते हैं वीडियो सर्च इंजिन से। सो, हमारा most popular video search engine आपको पता ही है, बस एक ब्राउज़र ओपन करना है और यूट्यूब डॉट कॉम वगैरह जो भी डालना है डाल दो। अब किसी और भी साइट को यूज़ कर सकते हैं, पर यूट्यूब एक बहुत बड़ा वीडियो सर्च इंजिन है, इसलिए हम इसको यूज़ कर रहे हैं। जैसे कि यहाँ पर माइक्रोसॉफ्ट डाल दो, एग्ज़ाम के लिए हम देख रहे हैं। नाउ आपको क्या करना है, सोच लो कि ये वीडियोस का हम देखेंगे, ठीक है। आ, हाँ इसको ही देख लेते हैं। अब इसको हम राइट क्लिक करके कॉपी लिंक लोकेशन कर लेंगे, ठीक है। आप आपको एक साइट पे जाना है, सिटीजन Evidence से सर्च करेंगे तो आपको मिल जाना चाहिए ये वाला साइट, जो कि मैं डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा। तो इसमें आपको बस वो लिंक पेस्ट करना है और गो करना है, तो आपको ये इंफॉर्मेशन मिल जाएंगे वीडियो का, वीडियो आईडी मिलेंगे, कब अपलोड किया है और अपलोड टाइम भी क्या है यूटीसी के मुताबिक। और इस वीडियो का जितना भी थंबनेल्स है, जैसे कि एक वीडियो का थंबनेल होता है ये जो देता है, ठीक है, आ, जैसे कि इस वीडियो का थंबनेल ये है, ये वाला ये है, ठीक है। ये एक नहीं रहता, बहुत सारे थंबनेल्स रहते हैं, इसमें से एक ये दिया है, ठीक है। तो जितने भी थंबनेल्स है ये यहाँ पर उसको ला देगा, ठीक है। अब इसको हम रिवर्स इमेज सर्च करके निकाल सकते हैं इसकी इन्फॉर्मेशन। जैसे कि इसको हमें पता नहीं है क्या है, तो इसको ही रिवर्स इंजीनियरिंग करके देख लेते हैं क्या चीज़ है ये। तो ये इमेज को आप गूगल सर्च कर रहे हैं हम, सो इसकी रिलेटेड बहुत सारी इमेजेस हमें मिल गया है, जो कि हम यहाँ पर देख लेते हैं एक बार करके सब, ठीक है। तो ऐसे हम किसी को रिवर्स इंजीनियरिंग करके उससे इंफॉर्मेशन निकाल सकते हैं। और भी एक देख लेते हैं, जैसे कि ना ये वाला चीज़ देख लेते हैं, ठीक है, ये मज़ेदार लग रही है, ठीक है। तो कॉपी लिंक लोकेशन कर लेते हैं और यहाँ पर डेटा देख लेते हैं क्या चीज़ है, ठीक है। तो इस यहाँ पर पेस्ट कर दिया हमने, अब गो करते हैं तो यहाँ पर वीडियो की इन्फॉर्मेशन दे दिया है, ये बेसिकली सबटाइटल लग रहा है। सो, यहाँ पर बेसिकली वीडियो की इन्फॉर्मेशन दे दिया है ना। यहाँ पर थंबनेल्स है, आप यहाँ की किसी भी थंबनेल्स को लेकर रिवर्स इमेज करो सर्च, तो एक इमेज सर्च हो जाएगा, ठीक है। आप यहाँ पर भी देख सकते हो। सो इसकी रिलेटेड जितना भी रिजल्ट्स है अब गूगल शो करेगा। तो यहाँ पर देख रहे हो आप कम ही रिजल्ट्स इसके, ठीक है। तो ये होता है रिवर्स सर्च इमेज, ओके। मतलब वीडियो से आप एक इमेज उठाकर उसको रिवर्स इंजीनियरिंग करके सर्च कर रहे हो, ओके। अब क्या होता है, अब नया और एक चीज़ देख लेते हैं। इसके लिए आपको जाना कहाँ है, आ, आपको जाना है एक साइट पे जाना है जिसका नाम है सर्च एफ टी पी एस, ठीक है। आप गूगल करो आपको मिल जाना ये वाला है, ठीक है। आ, इसमें आप क्या करना, आपको एफ टी पी आप जानती होंगे, एफ टी पी एक प्रोटोकॉल है जो फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल है। तो बेसिकली हम यहाँ पर सर्च करते हैं कि माइक्रोसॉफ्ट, ठीक है। तो इसकी रिलेटेड जितना भी एफ टी पी सर्च है वो हमें दिखाएगा। तो आप यहाँ पर देख सकते हो बहुत सारी एफ टी पीस है। Safety basically file transfer protocol होती है जहाँ पर हम जहाँ हम फाइल ट्रांसफ़र के लिए इसको काम में लगा सकते हैं, ठीक है। तो ये पोर्ट ट्वेंटी वन में चलती है, आपको याद रखना है, ठीक है। F T P default port से आप सर्च करके देख सकते हो एफ टी पी कौन सी पोर्ट में चलती है। डिफ़ॉल्ट पोर्ट ट्वेंटी वन में चलती है, आपको मैनुअली आप चेंज भी कर सकते हो, ठीक है। ये जैसे कुछ कुछ याद रखना है, एस एस एच ट्वेंटी टू में चलती है, ऐसे आपको याद रखना है। अब एक बहुत मज़ेदार सर्च इंजिन है जिसका नाम है शोडन, जिसको IOT search engine कहते हैं। क्यों कहते हैं? जो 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 चीज़ें इंटरनेट से कनेक्टेड है शोडन सबको निकाल सकते हैं, ठीक है। मतलब आप सोच लो कि आप एक कंप्यूटर तो है ही, आ, आप सोच लो किसी भी डिवाइस को इंटरनेट से कनेक्टेड किए हो डायरेक्ट, ठीक है, पब्लिक इंटरनेट से, तो उसको शोडन निकाल सकता है। अगर आप शोडन के भी, जैसे हम गूगल डॉर्किंग किए, ऐसे शोडन के भी डॉर्किंग होता है, आप ऐसे डॉर्किंग करके निकाल सकते हो, फिल्टर करके, ठीक है। तो हम शोडन में भी कुछ चीज़ें देख लेते हैं। शोडन में भी हम माइक्रोसॉफ्ट सर्च करेंगे, ठीक है। और अमेज़न में देख लेते हैं, आप बहुत बार माइक्रोसॉफ्ट कर लिया, आप अमेज़न देख लेते हैं, ठीक है। तो इसका रिज़ल्ट अब देखते हैं।
सो, देख सकते हो इंक्लूडिंग आईपी एड्रेसेस ऑल्सो, ये क्या ना क्या दे रहा है। तो अब यूनाइटेड स्टेट्स इसके अंदर घुस कर देखते हैं क्या दिखा रहा है, ठीक है। और यहाँ पर आप इसको फ़िल्टर भी कर सकते हो, जैसे कि इतने सारे रिजल्ट्स है, आ, क्या ना क्या दे रही है यूनाइटेड स्टेट्स में, इतने टॉप कंट्रीज़ क्या क्या है, सर्विसेज क्या क्या अमेज़न यूज़ करता है, ऑर्गेनाइजेशंस है, ऑपरेटिंग सिस्टम क्या यूज़ करते हैं, प्रोडक्ट्स क्या है टॉप, मतलब बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाए। इसको अगर आप फिल्टर कर सकते हो ना तो बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आपको हाथ में चला है। तो यहाँ पर एपाचे सर्वर रन है। एपाचे बेसिकली एक वेब सर्वर है, जो कि ये जो वेब है ना, ये किसी के ऊपर रन होना चाहिए सर्वर में, तो ये ऐसे एक सर्वर से जो कि इसको रन करने में हेल्प करता है। एपाचे है, एनजिनेक्स है, ऐसे बहुत सारे कंपनीज। तो ये एपाचे का है, तो इसका एस एस एल सर्टिफिकेट्स भी यहाँ पर दिखाया गया है। आप यहाँ पर बहुत सारी इन्फॉर्मेशन देख सकते हो। तो सिटी दिखाया गया है, कंट्री दिखाया गया है, यहाँ पर लोकेशन भी दिखाया गया है, ठीक है। और आईएसपी दिखाया गया है, इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर जो है। क्या क्या पोर्ट्स ऑन है, जो कि सबसे मज़ेदार चीज़। 80 क्या होता है आपको याद में रखनी है सब डिफ़ॉल्ट पोर्ट्स। 80 एच टी टी पी के लिए यूज़ होता है, ठीक है, और 443 H T T P S के लिए यूज़ होता है, ठीक है। आ, जैसे कि एच टी टी पी एस है, ये 443 में रन होता है डिफ़ॉल्ट में, ठीक है। अब ये लगता है ये अमेज़न के इलास्टिक स्टोरेज है कुछ, आ, जो कि ए डब्ल्यू एस का चीज़ है। साइट देखकर ऐसे ही लगता है कुछ, आ, जो कि हाँ ये क्लाउड का, ठीक है। तो ऐसे आप बहुत सारे, एक अमेज़न लिखने में आपको कितने सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाता है। अब देखो ये एक पैकेट हेडर है, ठीक है। पैकेट हेडर में एच टी टी पी रिक्वेस्ट है, आ, ये 400 मतलब ये बैड रिक्वेस्ट हो गया कुछ, और ये रिक्वेस्ट का कंटेंट टाइप क्या है, H T M L text है, कैसे इन करेक्टर क्या है, यू टी एफ, ये वगैरह सब आपको कितना सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाता है यहाँ से। एस एस एल सर्टिफिकेट मिल गया। तो ऐसे आप बहुत सारी इन्फॉर्मेशन निकल सकते हो। ये तीनों वेबसाइट ही मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा। तो इसका भी एक सर्च डॉर्किंग होता है, तो उसको आप ऐसे गूगल में सर्च करके सीख सकते हो, Shodan DORKing, ठीक है। और ट्यूटोरियल वगैरह कुछ करके आप सीख सकते हो बहुत सारे ट्यूटोरियल से, ठीक है। यूट्यूब में भी बहुत सारे वीडियोस हैं। अब क्या होगा, आ, अब हम क्या करेंगे इसमें, बेसिकली ये फ्री था पर अब कुछ लिमिटेड रिक्वेस्ट के बाद ये ब्लॉक कर देता है, मतलब आपको कुछ खरीदना वगैरह कुछ करने के लिए बोलता है। पहले ये फ्री था, आ, तो आपको अब पैसा ये मांग रहा है पैसा। नाउ ये गया हमारा सेकेंड लैब।